हेलो एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की जो कविता हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है अभिशाप और इसकी कवि या फिर रचनाकार जो है वो है मैथिलीशरणगुप्त। इस कविता को पढ़ने से पहले हम इतिहास जान लेते हैं जिसके आधार पर यह कविता लिखी गई है और एक कहानी को जानकर इस कविता को समझने की कोशिश करते हैं। तो ये जो कविता है वो हमारे इतिहास के ऊपर लिखी गई है और इतिहास में कण्व नाम के एक ऋषि थे और यहाँ पे एक दिन हस्तिनापुर के राजा दुष्यंत शिकार करते हुए ऋषि कण्व के आश्रम में पहुँचते हैं और राजा दुष्यंत आश्रम के बाहर से ही ऋषि को पुकारते हैं। उस समय ऋषि अपने आश्रम में नहीं होते हैं और शकुंतला आश्रम से बाहर आती है। ये जो सुंदर कन्या आपको नजर आ रही है वो हम समझ लेते हैं कि ये शकुंतला है और वो आश्रम से बाहर आकर बोलती है राजा को कि वो ऋषि कण्व की पुत्री है और उनका नाम शकुंतला है और बोलती है कि महर्षि अभी आश्रम में नहीं है, वे तीर्थ यात्रा में गए हुए हैं। दुष्यंत आश्चर्यचकित हो जाते हैं और बोलते हैं कि महर्षि तो ब्रह्मचारी है, तो आप उनकी पुत्री कैसे हुए? शकुंतला ने दुष्यंत को बताया कि मैं महर्षि की गोद ली हुई कन्या हूँ और मेरे वास्तविक माता-पिता मेनका और विश्वामित्र है, जिन्होंने इनको जंगल में छोड़ दिया था और एक जो पक्षी है जिसका नाम शकुंत है उसने उसकी रक्षा की थी। इसके वजह से जो कण्व महर्षि है उन्होंने उसका नाम शकुंतला रख दिया था। तो शकुंतला की सुंदरता और मधुर वाणी सुनकर राजा बहुत प्रभावित हुए और मोहित हो चुके थे। तो राजा दुष्यंत ने शकुंतला से कहा कि तुम मुझे बहुत पसंद हो, यदि तुम्हें कोई आपत्ति ना हो तो हम दोनों गंधर्व विवाह कर लेते हैं। गंधर्व विवाह का यहाँ पे मतलब होता है कि लव मैरिज। तो यहाँ पे जो राजा दुष्यंत है वो शकुंतला को प्रपोजल दे रहे हैं कि वो दोनों अगर उनकी मर्जी, शकुंतला की मर्जी हो तो वो गंधर्व विवाह कर लेते हैं। और शकुंतला को भी राजा दुष्यंत बहुत अच्छे लगे, तो फिर उन दोनों ने गंधर्व विवाह कर लिया और कुछ दिनों तक वे जंगलों में ही रहे। और जंगल में थोड़े दिन रहने के बाद राजा दुष्यंत ने शकुंतला से कहा कि उन्हें अपने राज्य को संभालने के लिए वापस जाना होगा। और ये कहकर दुष्यंत ने शकुंतला को अपनी अंगूठी प्यार के निशानी के रूप में देकर वो वहाँ से प्रस्थान कर गए और वो अपने राज्य को वापस लौट गए। और कुछ दिन बीतने के बाद एक दिन ऐसा आया जब शकुंतला के आश्रम में ऋषि दुर्वासा आए और उस समय शकुंतला जो है वो राजा दुष्यंत के ख्यालों में खोई हुई थी और इसलिए शकुंतला ने ऋषि दुर्वासा को देखा नहीं और उनका आधार सत्कार नहीं कर सकी, जिसके कारण क्रोधित होकर ऋषि दुर्वासा ने श्राप दे दिया शकुंतला को कि जिसके ख्यालों में तुम खोई हुई हो वो तुम्हें भूल जाएगा। तो शकुंतला ने ऋषि को अनजाने में किए हुए भूल के लिए और इस अपराध के लिए क्षमा याचना की। तब ऋषि का मन पिघल गया और शकुंतला को माफ़ कर दिया और उन्होंने कहा कि अगर तुम उस इंसान को अपनी प्यार की कोई भी निशानी दिखाओगी या बताओगी तो उनकी जो यादाश्त है वो वापस लौट आएगी। यह कहकर उन्होंने शकुंतला को आशीर्वाद दे दिया और वहाँ से वो चले गए। और ये जो कविता है वो इसी घटना के आधार पर लिखी गई है। तो आइए हम समझने की कोशिश करते हैं कि कवि मैथिलीशरणगुप्त यहाँ पे इस कविता के माध्यम से हमें क्या बताना चाहते हैं। तो अभी पंक्तियाँ पढ़ लेते हैं। शांति स्थान महान कण्व मुनि के पुण्य श्रमोदान में ब्रह्म ज्ञान विहीन लीन अति ही दुष्यंत के ध्यान में। बैठी मौन शकुंतला सहज थी सौंदर्य से सोहती, मानो हो कह चित्र में कचित सी थी चित्त को मो, मोहती। यहाँ पे कवि मैथिलीशरणगुप्त कहना चाहते हैं कि महान कण्व मुनि के आश्रम में, जिसको पुण्य श्रमोदान भी कहा जाता है, वहाँ पे चारों ओर शांति है और शकुंतला अपने पति दुष्यंत की यादों में खोई हुई है और वहाँ पे बैठी हुई है। और शकुंतला एक जगह पर चुपचाप सिर्फ बैठकर अपने प्रियतम की याद में, यानी दुष्यंत अपने जो पति है उनकी यादों में खोई हुई है और उनको इस तरह से देखने से वो और भी सुंदर लग रही है और ऐसा लग रहा है जैसे वो ना होकर वहाँ पे कोई एक चित्र हो जिसने हमारे आँखों को मोह लिया हो। और उनको ऐसा लगता है जैसे वो अपनी नज़र को कहीं हटा ही नहीं सकते और सिर्फ उन्हीं को देखते ही रहने का उनको मन कर रहा है। अभी अगले पंक्तियाँ पढ़ लेते हैं। ऐसे अद्भुत ध्यान के समय में व्याख्यात क्रोधी महादुर्वासा मुनिवर्य धीर गति से दैवात पधारे वहाँ। तेजोवंत शरीर शुद्ध उनका अत्यंत ही कांत था। मातंडोपम वक्त्रमंडल तथा उद्दंड भी शांत था। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहते हैं कि जब शकुंतला अपने पति की गहरी यादों में डूबी हुई थी, खोई हुई थी, तब दुर्वासा मुनि उस आश्रम में अचानक से पहुँच जाते हैं। जो दुर्वासा मुनि थे उस दिन उनका जो शरीर है, जो हर वक्त दमक और चमक से भरपूर रहता था, वह उस दिन साधारण रूप में था। उनका मुखमंडल, जो उनका चेहरा है, जो सूर्य के समान चमकता रहता था, वो भी आज के दिन या फिर जिस दिन वो शकुंतला के आश्रम में आए उस दिन वह शांत था, अर्थात वह साधारण रूप में वहां पे पहुंचे। अभी आगे की पंक्तियां पढ़ लेते हैं। दीर्घ श्मश्रु जटा समेत उनके थे केश सारे सित, होता था मुख दीप्तिमान उनसे यो सर्वदा शोभित। हो के मुख नितांत मेघगण से वर्षांत ज्यो रवि पता, रश्मि समूह संयुक्त सदा तेजमय है छवि। तो यहाँ पे जो कवि है उन्होंने जो ऋषि दुर्वासा है उनके रूप के बारे में, वो कैसे दिखते हैं उसके बारे में बोला है। वो बोलते हैं कि जो दुर्वासा मुनि है उनकी छवि बहुत अद्भुत है, मतलब उनका रूप जो है वो बहुत अनोखा है और उनकी दाढ़ी है वो लंबी सी है, उनके बाल सफ़ेद है और हमेशा उनका चेहरा चमकने और दमकने के कारण शोभा से युक्त अत्यंत बहुत सुंदर दिखता है और बहुत ही शोभनीय है। जैसे जब बादल बहुत तेज़ वर्षा के बाद शांत हो जाते हैं और फिर सूर्य की किरण या फिर सूर्य अपनी रोशनी बिखेर देता है, ठीक उसी तरह उनकी छवि भी है जो अत्यंत तेज से भरपूर है। उनकी छवि उस रोशनी की तरह शक्तिशाली है जो तेजी से फैल रही है। अभी आगे की पंक्तियां पढ़ते हैं। होने से प्रिय प्रेम मुग्ध उसने आते ना जाना उन्हें, वैसे ही अतएव निश्चल रही मानो ना माना उन्हें। चिंता से जिसको ना आप अपने देहादि का ज्ञान हो, क्या आश्चर्य ना और का यदि उसे आते हुए ध्यान हो। तो इसको समझने के लिए एक रियल लाइफ एग्जांपल लेते हैं कि जब हम अपना फ़ोन चलाते हैं तो कभी-कभार हम इतना उसके अंदर डूब जाते हैं कि हमारे आसपास क्या हो रहा है हमें पता ही नहीं चलता है। कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, क्या हो रहा है हमारे आसपास, उसका हमें कोई ख्याल ही नहीं होता है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे कवि कहते हैं कि शकुंतला अपने पति की यादों में इतना डूब गई थी कि उसे ऋषि दुर्वासा कब आए ये पता ही नहीं चला और ऐसे में वह उसी जगह पे ऐसे बिना हिले हुए रही कि दुर्वासा मुनि के आने का कुछ भी एहसास उसे हुआ ही नहीं और अपने पति की चिंता के कारण उसे ना खुद का ध्यान रहा और ना ही उसके शरीर का कि यहाँ पे आसपास में वातावरण में क्या हो रहा है और उसका शरीर किस अवस्था में है उसको उसके बारे में भी ध्यान नहीं था। तो यहाँ पे कवि बोलते हैं कि ऐसे में क्या आश्चर्य होना, जब उसको उसका ही ध्यान नहीं रहा तो उसे ये कहाँ से ध्यान होगा कि उसके आश्रम में मुनि दुर्वासा आए हुए हैं। तो इसमें हैरान होने की कोई बात ही नहीं रही क्योंकि उसको ध्यान नहीं रहा था। अभी अगली पंक्तियां पढ़ते हैं।
आया जान उन्हें, उसे पवन भी जगाने लगी। खींचा वस्त्र अनेक बार उसने तो भी ना बाला जगी। थी प्यारे पति के समीप तो वह कैसे भला जागती? तद्र निश्चल प्रेम की सहज ही बोलो, कैसे त्यागती? यहाँ पे कवि कहते हैं कि जब मुनि दुर्वासा आते हैं तो उनके आने पर जो उसके आसपास की सारी चीज़ें हैं, सारी वस्तुएँ हैं, जो प्राणी, पक्षी जो भी है, वो सभी जान लेते हैं कि वहाँ पे कोई आया हुआ है। लेकिन शकुंतला अभी भी अपने पति के यादों में डूबी हुई है और इसके कारण जो पवन या फिर जो हवा है, वो शकुंतला को उठाने की कोशिश करती है और उसके वस्त्र को खींचती है। पर इस तेज हवा के चलने पर भी शकुंतला को कोई आभास नहीं होता है कि उसके आश्रम में कोई आया हुआ है और वो जो हवा तेज़ी से चल रही है, उससे भी उस पर कोई असर नहीं होता है। वो एक छोटी कन्या के भांति सोई ही रहती है और सपने देखती रहती है। कवि कहते हैं कि सपने में वो अपने प्यारे पति के समीप थी और उसकी यादों में खोई हुई थी। तो यह कैसे मुमकिन होता कि इस प्यारे पल को छोड़कर वह जाग पाती और हर समय उसको लगता कि मानो अपने पति के लिए उसका जो प्रेम है वो अभी भी और गहरा होना है और भला इस अवस्था में वो अपने सपने को कैसे तोड़कर बाहर निकल सकती थी और कैसे वह उससे अलग हो सकती थी करके यहाँ पे कवि हमें बताते हैं। अभी अगली पंक्तियाँ पढ़ते हैं। किंतु माना अपना महाअपमान अपना जी में उन्होंने इसे। क्रोधाधिक्य विचार युक्त रखता है संसार में है किसे। होते किन्हा कदापि वह न, सहसा यो सोचते जो कही। होता है मन एक ही मनुज के, दो चार होते नहीं। तो यहाँ पे अगर हम पुराणों की बात करें तो जो ऋषि दुर्वासा है, उनका नाम उनके अत्यधिक गुस्से के कारण प्रसिद्ध था। और इनका नाम ऋषि मुनियों के साथ जो प्रसिद्ध या फिर मुख्य ऋषि मुनि थे, उनके साथ लिया जाता था। ये शिवजी के बहुत बड़े भक्त थे और उनको शिवजी का रूप भी माना जाता था। ऋषि दुर्वासा अत्यधिक गुस्से वाले थे। जिस तरह शिवजी का गुस्सा जल्दी से शांत नहीं होता था, ठीक उसी प्रकार इनका गुस्सा भी बहुत खतरनाक था और उनको देवी देवता एवं समस्त मानव जाति द्वारा बहुत सम्मान प्राप्त था। वे जहाँ जाते थे उनको सम्मान मिलता था। पर यहाँ पे आने के बाद जिस प्रकार से घटना घटी उससे उनको बहुत क्रोध आया।
और उन्होंने शकुंतला के इस व्यवहार को अपना बड़ा अपमान मान लिया। और जैसे कि हम सब जानते ही हैं, जब किसी को बहुत अधिक गुस्सा आ जाता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, तो वह अपने विचार युक्त नहीं रह पाता है। मतलब वो अपने सोचने समझने की जो शक्ति होती है वो खो देता है और वो उस हाल में नहीं हो, होता है कि वो कुछ सोचे और उसके बाद में वो उसके ऊपर कार्य करे। वो इतना गुस्से में होता है कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है वो उसको खुद को ही नहीं पता होता है। और संसार में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो गुस्सा आने पर अपने ऊपर अपने विचारों पर काबू रख सके, क्योंकि हम सब जानते ही हैं कि जब हमें गुस्सा आता है तो हमारा जो सोचने समझने की शक्ति है वो खो जाती है और हमारा जो माइंड है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि उस पल अगर दुर्वासा मुनि ने सोचा होता और इस बात पर ध्यान दिया होता तो वह बिल्कुल भी गुस्सा नहीं होते और नाराज़ नहीं होते और ना ही उनको लगता कि उनका अपमान हुआ है और इस वजह से वो दुखी भी नहीं होते। क्योंकि यह तो स्वाभाविक है कि मनुष्य के पास दो चार तो मन है नहीं, केवल उसका एक ही मन है जिसके ऊपर वह सब कुछ सोचता है, विचार करता है। इसमें गुस्सा आना या फिर प्रेम करना दोनों भी इसी मन के ऊपर निर्भर करता है। अभी आगे की पंक्तियां पढ़ लेते हैं। होके रुष्ट अतः अतीव मन में पाके वृथा तापवे, कर्ण कठोर क्रूव कर्ण रव से देने लगे शाप वे। बोले शीघ्र पसार पानी अपना यो रक्ष वाणी नीरी, ज्यो वाताहत मेघ से उपज की धारा धरा पे गिरी। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि दुर्वासा मुनि को अपने मन के अंदर इतना गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया कि वे बहुत क्रोधित हो गए और उस क्रोध में अपने कान को कठोर करके, मतलब अपने वातावरण में जो भी है उसे अनसुना करके एक ऋषि के रूप में शाप देने के लिए तैयार हो गए। उन्होंने जल को लिया और अपने मन को कठोर करके, मतलब जिसमें कोई भावना ही ना हो दया प्रेम की, उस मन से उन्होंने अपने हाथ में पानी लेकर शाप दिया। तो जब उन्होंने श्राप दिया तो उनका जो आसपास का जो वातावरण है वो ऐसा लग रहा था जैसे कि जब भारी वर्षा आती है तो जैसे बिजली कड़कती है और तेज़ हवा चलती है, उस प्रकार का वातावरण वहाँ पे नज़र आ रहा था। अगली पंक्तियाँ पढ़ते हैं। चिंता में जिसकी निमग्न रह के देखा ना तूने मुखे, स्वामी मैं तप का तथापि कुछ भी लेखा ना तूने मुझे। आवेगा तब ध्यान ही ना उसको, कोई कहे भी क्यों ना।
पीछे पूर्व कथा प्रमत्त जन को है याद आती ना जियो। यहाँ पे कवि कहते हैं कि दुर्वासा मुनि ने जिस तरह अपना अपमान सहा, उसके बाद वे क्रोधित होकर शकुंतला को शाप दे देते हैं। और दुर्वासा मुनि शकुंतला को देखकर कहते हैं कि मैं ताप का स्वामी हूँ, इसके बावजूद तूने मेरी परवाह नहीं की और तूने मुझे कुछ भी ना समझा। जिसकी चिंता में लीन होकर बिना किसी पर ध्यान दिए जिस तरह तूने मुझे नहीं देखा, उसी तरह जिसे तू याद कर रही है उसे भी तेरा ध्यान नहीं आएगा। जिसे तू जी भर के सोच रही है वह तुझे भूल जाएगा। चाहे उसे कोई कुछ भी कहे, उसे तेरे बारे में कितना भी याद दिलाए, वह तुझे कुछ ना जानेगा। और जैसे किसी पागल इंसान को अपने पहले की कथा, जो पुरानी बातें हैं, वो याद नहीं रहती है, ठीक उसी प्रकार जो तेरा पति यानी कि राजा दुष्यंत है, उनको भी कुछ भी याद नहीं रहेगा कि तुम कौन हो और क्या लगती हो उनकी। आगे पढ़ते हैं। यो क्रोधांत विचार शून्य मुनि ने अत्युग्रता से कहा, तो भी ध्यान हुआ ना भंग उसका, सो पूर्व सा ही रहा। वर्षा में प्रिय चंद्र दर्शन रता होती चकोरी जहाँ, मेघों की घोषणा तब उसे सोनाई कहा। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि जिस प्रकार दुर्वासा मुनि अत्यंत क्रोध में आकर बिना विचार किए हुए, विचार शून्य मतलब बिना सोचे समझे प्रचंड अपना प्रचंड रूप धारण कर लेते हैं, मतलब गुस्से वाला रूप धारण करके शकुंतला को श्राप दे देते हैं। इसके बाद भी जो शकुंतला है वो वैसे की वैसी स्थिति में ही रही जैसे पहले थी। शकुंतला का ध्यान भंग नहीं हुआ और वह वैसे ही अपने पति के याद में खोई रही। जिस प्रकार एक चकोर पक्षी रात को मग्न होकर चंद्रमा को देखता रहता है, तब उसको अपने आसपास की सुध नहीं रहती है कि उसके आसपास क्या हो रहा है, और बादल से होने वाली गड़गड़ाहट या फिर जो जब बिजली कड़कती है तो उसकी आवाज़ भी उसको समझ में नहीं आती या फिर सुनाई नहीं देती है। ठीक उसी प्रकार शकुंतला अपने पति के याद में खोई हुई थी कि उसको पता ही नहीं चला कि मुनि दुर्वासा ने उसको श्राप दे दिया है। अभी हमारी आखिरी पंक्तियां पढ़ लेते हैं। थी दोनों सखिया समीप वन में उत्फुल्ला मलोपमा, दौड़ी वे सुन शाप और मुनि से मांगी उन्होंने क्षमा। होके शांत किसी प्रकार तब वे बोले यही अंत को, आवेगी सुध मृदी का निरख के अद्भ्रांत दुष्यंत को। कवि कहते हैं कि जब मुनि दुर्वासा शकुंतला को श्राप देते हैं तो उनके आसपास जो सखियाँ रहती है वो इस श्राप को सुन लेती है और सुनने के बाद वो दौड़कर ऋषि के पास आती है और उनसे क्षमा याचना करती है, मतलब उनसे माफ़ी मांगती है। तो दुर्वासा मुनि को सारी जानकारी मिलने के बाद वह शांत हो जाते हैं और वह अंत में यही कहते हैं कि जब शकुंतला दुष्यंत को अपनी प्रेम की निशानी, जो उसके पास जो अंगूठी है, वो दुष्यंत को दिखाएगी, तब उसकी याददाश्त जो है वो वापस लौट के आ जाएगी और उसको सब याद आ जाएगा। और यहाँ पे जो हमारी ये पूरी कविता है वो समाप्त होती है और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को जो भी मैंने अब तक समझाया वो समझ आ गया होगा। और हम मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में।